गाइस आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आप जो है अपने Paytm business ऐप में अपना इंस्टेंट सेटलमेंट ऑन कैसे कर सकते हो। अगर आप जो है Paytm business ऐप को यूज करते हो, अपने Paytm business ऐप पे आप जो है अपना पेमेंट रिसीव करते हो, लेकिन जो आपका पेमेंट है वो दिन में एक ही बार अगर सेटलमेंट होता है या फिर दो ही बार होता है तो आप उसको चेंज कर सकते हो, इंस्टेंट सेटलमेंट पे कर सकते हो। फिर आप जो Paytm business ऐप पे पेमेंट लोगे आपका पैसा इंस्टेंट जो है सेटलमेंट हो जाएगा। जितनी बार पेमेंट लोगे उतनी बार जो है ट्रांसफर हो जाएगा। इसके लिए आपको अपने Paytm business ऐप पे ओनली एक सेटिंग अप्लाई करना होगा। तो आइए मैं आपको लाइव जो है अप्लाई करके दिखाता हूं। इसके लिए आप एक काम करना, अपने Paytm business ऐप को आप जो है अपडेट करके ओपन कर लेना। फिर आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। फिर आप यहाँ पे क्लिक कर देना लोगो वाले ऑप्शन पे। फिर आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा नीचे चले आना, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज बैंक अकाउंट का। यहाँ पे आप जो है क्लिक कर देना। वैसे यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने सेटलमेंट सेटिंग ओपन हो जाएगी। आप जो है थोड़ा नीचे चले आना, आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा। इसके बगल में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा चेंज का, यहाँ पे क्लिक करना। फिर आपके सामने नीचे जो है ऑप्शन आ जाएगा सेटलमेंट टाइम को चेंज करने का। यहाँ से आप जो है अपने पेमेंट के सेटलमेंट टाइम को यहाँ पे चेंज कर सकते हो। तो यहाँ पे आप जो है पहले वाले ऑप्शन को चूज कर लेना इंस्टेंट सेटलमेंट को, कि आप जो पेमेंट रिसीव करो अपने Paytm business ऐप पे तुरंत आपका पेमेंट आपके बैंक अकाउंट पे ट्रांसफर हो जाए। तो आप यहाँ पे इंस्टेंट सेटलमेंट वाले को चूज कर लेना यहाँ से। उसके बाद नीचे से आप जो है चले आना, कंफर्म पे क्लिक कर देना। फिर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा, यहीं पे क्लिक कर देना चेंज टू इंस्टेंट सेटलमेंट पे, यहाँ पे क्लिक करना। उसके बाद थोड़ा वेट कर लेना, आपका ये जो है वेरीफाई करेगा। उसके बाद आपका पेमेंट जो है यहाँ पे इंस्टेंट सेटलमेंट पे ऑन हो जाएगा। गाइस अब आप लोग देख सकते हो मेरे Paytm business ऐप में मेरा यहाँ पे इंस्टेंट सेटलमेंट ऑन हो चुका है। अब मैं अपने Paytm business ऐप पे जो पैसे रिसीव करूंगा, पेमेंट रिसीव करूंगा, पेमेंट तुरंत के तुरंत ऑटोमेटिक मेरे बैंक अकाउंट पे सेटलमेंट हो जाएगा। इसके लिए वेट नहीं करना होगा, जितनी बार पेमेंट लूंगा उतनी बार जो है ट्रांसफर हो जाएगा। ऐसे करके आपको अपने Paytm business ऐप पे अपना इंस्टेंट सेटलमेंट जो है ऑन करना होगा। I hope आप करना जान गए होंगे। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज यार वीडियो को लाइक करना, साथ में हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। और साथ में अगर आप पैसे कमाना चाहते हो, अर्निंग करना चाहते हो तो आओ यार हमारे Telegram Channel को आप जो है ज्वाइन कर लो। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जल्दी जाओ ज्वाइन कर लो पैसे कमाने के लिए।